Welcome back. So start करें हमारी fifth episode of Node JS series. So channel को लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपने पिछली वाली वीडियोस नहीं देखी है तो पिछली वाली वीडियोस देख लें, और अगर आने वाली वीडियोस देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को लाजमी दबा लें। सो हमने लास्ट टाइम तक nodejs की जो प्रोग्राम है वो हमने अपना पहला बना लिया था और उसके अंदर नोड मॉन को इंस्टॉल कर लिया था। अब क्योंकि हम अपने इस nodejs के साथ ExpressJS को इस्तेमाल करने वाले हैं तो हम अपना ExpressJS का पैकेज इंस्टॉल कर लेते हैं। अच्छा, अगर मैं आपको दिखाऊं इंटरनेट से तो ExpressJS को इंस्टॉल करने के लिए npm install ExpressJS का पैकेज इंस्टॉल करना पड़ता है। वो आपको कहीं से भी मिल जाएगा, ExpressJS की ऑफिशियल साइट से भी मिल जाएगा, क्योंकि ये एक इंडिपेंडेंट लाइब्रेरी है जो कि इस्तेमाल होती है nodejs के अंदर। अदरवाइज ये npm install express भी है। मैं यहाँ पर npm install express लिख देता हूँ एंड you will see कि मेरा ये ExpressJS जो है वो इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। अब हम अपनी पूरी की पूरी nodejs application को चेंज कर देंगे ExpressJS के अंदर एंड you will see कि हमारी जो नोड की एप्लीकेशन है जब एक्सप्रेस में चेंज हो जाती है तो आप देखिएगा कि ये प्रॉपर एक वेब का रूप झाड़ लेगी जिसके अंदर आप इजीली APIs को डेवलप कर सकते हैं। सो क्योंकि ये फ्रेमवर्क रूट्स की बेस के ऊपर बना होता है कि पहले आप पेजेस बनाया करते थे, जिन लोगों ने लारावेल पढ़ी है या पाइथन पढ़ी है तो उनको पता होगा रूट्स का, लेकिन अगर आपको नहीं पता हो तो रूट्स बेसिकली आपके लिंक्स होते हैं। जैसे कि आप अब index.html, index.about.html की फाइल्स बना के उनको लिंक्स किया करते थे। इसी तरह आप जो है nodejs में एक्सप्रेस को इस्तेमाल करते हुए रूट्स को फाइल्स के साथ लिंक करते हैं ताकि आपको क्रोम के अंदर या ब्राउजर के अंदर एक्सटेंशंस ना डालनी पड़े और आपका जो URL है वो यूजर फ्रेंडली रहे। सो let's start करते हैं। मैं इस पूरे के पूरे प्रोग्राम को फॉर the time comment में लेके जा रहा हूँ, ठीक है, रन कर देते हैं। मैं वापस नोड मोन पे आता हूँ तो ये देखिए उसने ऑटोमेटिकली इसको पकड़ लिया है और मैं जब इसको रिफ्रेश करूंगा तो you will see कि ये यहाँ पर हमें टेक्निकली कुछ भी नहीं शो कर रहा है। अच्छा जी, अब हम स्टार्ट करने लगे हैं हमारी एक्सप्रेस को। तो एक्सप्रेस को भी जिस तरह मैंने पहले HTTP को जो है वो इंपोर्ट किया था, इस तरह मैं अब एक्सप्रेस को इंपोर्ट करूंगा। तो एक्सप्रेस को इंपोर्ट करने के लिए this one require okay express, okay. उसके बाद ये मेरी एक्सप्रेस तो रिक्वायर्ड हो गई है, लेकिन मुझे अब अपनी एप्लीकेशन को इनिशियलाइज भी करवाना है। तो इनिशियलाइज करवाने के लिए constant app is equal to express and this one. Basically मेरा ये वेरिएबल इस एक्सप्रेस को उठा रहा है और मेरा ये फंक्शन मेरी एक्सप्रेस को इनिशियलाइज करवा रहा है, ठीक है। उसके बाद दो स्टेप्स हैं, एक हमने अपना रूट बनाना है और दूसरा हमने अपनी फाइल को रन करना है इस लिसन पोर्ट के साथ, ठीक है। सो let's see, ये नीचे वाला प्रोसेस तो सेम है। सबसे पहले हमें रूट बनाना पड़ेगा। रूट को समझना है जी ऐप, ठीक है, जो कि मेरी ऐप है। ऐप एक्चुअली इस्तेमाल होती है जब आप जो है जब जब आपको एक्सप्रेस को कॉल करना है आप इस ऐप को कॉल कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद ये गेट है, एक्चुअली ये get, get post delete HTML वाला ही मेथड है जो कि यहाँ इस्तेमाल हो रहा है। अगर आपको HTML भी नहीं आती है तो आप मेरे चैनल से HTML को पढ़ सकते हैं। स्टार्ट करते हैं जी। यहाँ पर नेक्स्ट मैं कहता हूँ कि भाई मुझे जस्ट मेन पेज के ऊपर चाहिए और सेम वही प्रोसेस, पहले रिक्वेस्ट एंड फिर रिस्पॉन्स। कीप इन माइंड आपने जो है अपने इस मॉड्यूल को चेंज नहीं करना है, अपने इस सीक्वेंस को यही रहने देना है। और उसके बाद this one and ये मेरा फंक्शन बन गया। अच्छा जी, यहाँ पर एक और प्रॉब्लम है, वो प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पर अगर हम फंक्शन बना देते हैं this one और यहाँ पर ये लगा देते हैं, अब मुझे क्विकली इस ऐप को रन करना पड़ेगा। अच्छा, यहाँ पर मैं कंसोल में भी डाल सकता हूँ और रिस्पॉन्स को सेंड भी कर सकता हूँ। मैं रिस्पॉन्स को यहाँ के ऊपर सेंड कर रहा हूँ। हमारे पास सेंड, मैं लिखता हूँ जी welcome to express, okay. और यहाँ पर मैं ऐप को लिसन कर लेता हूँ सेम पोर्ट के ऊपर। मैं पोर्ट को 2020 या 3030 कुछ भी दे सकता हूँ। और यहाँ पर मैं क्विकली, यहाँ पर आपको होस्ट नेम वगैरह कुछ भी देने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर मैं quickly console.log project is running on 3030 port. Let's control C and now मैं यहाँ पर नोड मॉन को एक ही दफ़ा रन करूँगा। You will see it's running and मैं यहाँ पर ये 2020 के बजाय मेरा 3030 चेंज हो गया, तो you can see मेरा ये welcome to express आ गया है। तो ये हमारे ExpressJS का पहला प्रोजेक्ट है। मैं इसको ख़त्म कर देता हूँ क्योंकि अब हमें इसकी ज़रूरत नहीं है। ये पोर्ट को पहले मैंने वेरिएबल में रखा था, आप वेरिएबल में रखना चाहो तो वेरिएबल में भी रख सकते हो, कोई ऐसा मसला नहीं है। मैं पोर्ट is equal to 3030 कह देता हूँ इसको, और यहाँ पर मैं पोर्ट का वेरिएबल ले आता हूँ, कोई मसला नहीं है, you can see. और अगर मैं यहाँ पर इस रूट को चेंज कर दूंगा, मतलब कि मैं welcome to test कर दूंगा, कंट्रोल एस दिया है, तो you can see कि welcome to test हो जाएगा। तो ये हमारे ExpressJS का पहला प्रोजेक्ट है। सो I hope so कि आपको ExpressJS के पहले प्रोजेक्ट की समझ आ गई होगी। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। हमारे नेक्स्ट वीडियोस में हम इस बेसिक लेवल से बड़े एडवांस लेवल तक जाने वाले हैं, जस्ट फॉर you. तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि आपको जब मेरी ये नई वीडियो आए तो पता लग जाए। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। God bless you and goodbye.